नमस्कार, मैं sunil verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform अनअकैडमी पर। आप सभी को गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है indian polity और कॉन्स्टिट्यूशन की इस क्लास में, जहां पर हम polity को एक नए एंगल से देखने और समझने का प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपसे बार-बार कहा था कि polity को समझने के लिए और polity के सेगमेंट से आने वाले सभी प्रश्नों को हल करने के लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशन जरूर पढ़ना होगा, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को भी इस तरह से पढ़ना होगा जिससे हम polity की डिमांड को पूरा कर सकें। और उसी प्रयास में मैंने कॉन्स्टिट्यूशन को प्रारंभ किया था। हम लोग प्रियम्बल अर्थात उद्देशिका को पढ़ रहे थे और आज की जो हमारी जर्नी है इसी उद्देशिका को क्या करेगी, आगे बढ़ाएगी। तो आप सभी का स्वागत है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और polity की इस क्लास में। प्लीज़ मुझे एक बार कंफर्म कर दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? Good evening, good evening, good evening Ashwani ji, good evening, good evening Tillu ji, good good evening Sonu ji, good evening, good evening. आवाज़ जा रही है ना? चलिए, तो सबसे पहले उस platform के विषय में जान लीजिए जिस platform के माध्यम से ये क्लास आप तक पहुंचाई जा रही है। फिर हम लोग session को स्टार्ट करते हैं, टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform अनअकैडमी पर, जहां पर आप भी Subscription लेकर अर्थात कोर्स लेकर अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं और यहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर से एक साथ आप पढ़ सकते हैं। ये जो क्लास है ये मेरे द्वारा पहुंचाई जा रही है और इसमें हम बात कर रहे हैं polity के सेगमेंट पर। यह मेरे विषय में संक्षिप्त परिचय है जिसको आप देख सकते हैं। मुखर्जी नगर दिल्ली के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूं। इससे पहले कई platform पर आपने मुझे पढ़ाते हुए देखा होगा, सुना होगा और आप अभी भी उसको देख रहे हैं। मेरे पास ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन टीचिंग का एक अपना एक्सपीरियंस है जिसका मेंशन यहाँ पर किया गया है। लेकिन मैं बार बार आपसे कहता हूं, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्लास की क्वालिटी देखना, क्योंकि क्लास की क्वालिटी हो सकता है इस एक्सपीरियंस से ज़्यादा आपको अधिक अच्छी लगे। यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपने अभी तक इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। इससे क्या फ़ायदा होगा, आपको क्लास की सूचनाएं, पीडीएफ नोट्स प्राप्त होंगे और साथ ही साथ आप मुझसे जुड़ जाएंगे। आप यहां पर जुड़कर मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। किस प्रकार का पर्सनल मैसेज? जब आपको अनअकैडमी का कोर्स और Subscription लेना होता है तो आपके दिमाग में कई तरह के प्रश्न होते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपके सामने एक कोड है, यह मेरा एजुकेटर और रेफरल कोड है SUNILV।
जब आप इसका यूज करके प्लस कोर्स या फिर आइकॉनिक कोर्स कोई भी कोर्स लेंगे तो यहाँ पर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा फी पर। इसके साथ साथ आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस भी मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, Subscription लेते समय आपसे अगर कोड नहीं पूछा जाता है तो उनसे बोलिए कि हमारे पास एक एजुकेटर और रेफरल कोड है जिससे आपको ऑफर मिल जाए, जितने भी डिस्काउंट चल रहे हैं वो भी ऐड हो जाए और साथ ही साथ आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस प्राप्त हो जाए। अगर मेरा पर्सनल गाइडेंस किस स्तर का होता है नहीं देखा है आपने तो टेलीग्राम पर जाइए, उसको देख लीजिए, क्योंकि अगर आपने उसको अभी नहीं देखा फिर आप बाद में पछताओगे तो उसके बाद कुछ हो नहीं सकता। एजुकेटर कोड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको देख लीजिएगा। देखिए लक्ष्य बैच स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ने वाले हैं, करंट अफेयर्स पढ़ने वाले हैं। ये जो लक्ष्य बैच है इसको स्टार्ट किया जा रहा है, इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। इंडिया के टॉप एजुकेटर यहाँ पर आपको पढ़ाते हुए दिखेंगे, इसमें मैं भी शामिल हूँ, तो आप यहाँ पर मुझसे पढ़ने वाले हैं। बैच स्टार्ट होने वाला है, उससे पहले हमें क्या करना होगा, Subscription कंप्लीट कर लेना होगा और Subscription के लिए आपको चाहिए होगा एक एजुकेटर और रेफरल कोड जो कि आपके सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है। देखिए UPSC CSE prelims 2024 के लिए एक नया बैच लक्ष्य 2024 स्टार्ट हो रहा है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, इसी एजुकेटर और रेफरल कोड के माध्यम से Subscription ले सकते हैं। तो बार बार जो आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है ये एजुकेटर और रेफरल कोड, इसको ध्यान से देख लीजिए। अनअकैडमी का जो कोर्स है वह ईएमआई बेसिस पर अर्थात मंथली बेसिस के पेमेंट ऑप्शन पर भी उपलब्ध है। बाकी मेरी क्लास की सूचनाएं आप देख सकते हैं। हम लोगों ने बारह बजे इस क्लास को देखा, उसके बाद जो है कि चार बजे हम इस क्लास को देख रहे हैं, नौ बजे हम polity की सॉरी करंट अफेयर्स की क्लास देखेंगे, सिक्स थर्टी पर हम मैपिंग की क्लास करते हैं और बाकी अभी हम लोगों ने दो बजे ऐप पर करंट अफेयर्स पढ़ा था। ये जितनी क्लासेस हैं फ्री की क्लासेस हैं, लेकिन इन क्लासेस से कुछ अलग क्लास होती है जो हमारी प्लस की क्लास होती है। प्लस की क्लास में कैसे आप आ सकते हैं, जब आपके पास क्या होगा, Subscription होगा। अगर ऐसी कंडीशन है कि सर हम Subscription तो ले ही नहीं सकते, तो भी मैं आपको एक तरीका बता देता हूं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आप मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल लिंक को फॉलो कर लीजिए। इससे क्या होगा, यहाँ पर जो क्लासेस मैं करा चुका हूँ आप उनको फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हो। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि प्लस क्लास जो होती है या जो आइकॉनिक क्लासेस होती हैं वह बहुत अलग होती हैं। वहाँ पर जो आपको फील आता है या आप जो एजुकेटर से जुड़ाव रखते हैं ठीक उसी तरह का होता है जैसे एक ऑफलाइन बैच में। जैसे कोई प्रश्न आएगा आप हैंड रेज करके पूछ सकते हैं, आप जो है कि क्विक तरीके से अपने डाउट्स को सॉल्व कर सकते हैं, आप मेरा पर्सनल गाइडेंस प्राप्त कर सकते हैं, राइटिंग स्किल इंप्रूव कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन बेहतर कर सकते हैं। अगर इतना आपने कर लिया फिर सिलेक्शन क्यों नहीं होगा, जरूर होगा। उसके लिए क्या कर सकते हैं, Subscription के विकल्प पर आ सकते हैं। चलिए हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, और हमारा जो टॉपिक है हमारा जो टॉपिक है इसमें हमें बात क्या करना है, हमें बात करना है उद्देश्य का पर। ठीक है, हमें बात करना है उद्देश्य का पर। एक सेकेंड दीजिए मुझे, एक बार बता दीजिए आवाज तो ठीक जा रही है ना, सब कुछ ठीक है ना?
क्लास बंद हो गई क्या? कौन लिख रहा है? क्लास तो चालू है, कहाँ बंद हुई? क्लास तो चल रही, कहाँ बंद हुई बच्चों? बीच में बंद हो गई थी क्या? क्लास तो चल रही है, प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिए। चले चले, ठीक है ठीक है। बीच में बंद हो गई थी क्या? कोई अगर स्टार्टिंग से जुड़े हो तो बता दें एक बार मुझे। अब चल रही नहीं, चलो ठीक है ठीक। तो कल हम लोगों ने अपने प्रियम्बल के कुछ शब्दों को समझा था और मैंने आपसे कहा था कि जो हमारी ये हमारा जो प्रियम्बल है, जो उद्देशिका है, इसके एक एक शब्द को हमें उसी गहराई में समझना है जिस गहराई के साथ इन शब्दों को हमारे संविधान निर्माताओं ने लिखा था। अगर हम इन शब्दों को समझ लेंगे, इसका मतलब है कि हम पूरे संविधान को समझने में सक्षम हो पाएंगे। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि जो रेफरेंस होता है, जो प्रस्तावना होता है, वह किसी भी किताब में क्या-क्या लिखा है उसका एक निचोड़ होता है, उसका एक क्रक्स होता है। ठीक इसी तरह से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है वह भी इसी रूप में है। अर्थात अगर हम उद्देशिका को सही से समझ पाए तो आप यह समझ लीजिए कि आप पूरे संविधान को उसी गहराई के साथ समझ पाएंगे। तो हमारा जो संविधान है, इसकी जो पहली लाइन जो प्रारंभ होती है वह किससे होती है? हम भारत के लोग। और मैंने आपको बताया था कि यह जो लाइन, ये जो चार शब्दों का एक छोटी सी लाइन है, इसके क्या-क्या मायने हैं। यह बताती है हम भारत के लोग का मतलब यहाँ पर यह है कि जो सत्ता का स्रोत होगा वह जनता होगी। अर्थात चाहे प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो या मुख्यमंत्री हो, वह शासन व्यवस्था को किस रूप में चलाएंगे, कितने समय तक चलाएंगे, वह शक्ति जनता के पास है। जनता डिसाइड करेगी कि किसको क्या अधिकार होने चाहिए। हम भारत के लोग भारत की पूरी शासन प्रणाली के केंद्र में हैं। चाहे सरकारें कोई भी आए, कितनी भी मजबूत या कमजोर सरकार आ जाए, उसको जनता के हिसाब से क्या करना होगा, शासन व्यवस्था को आगे बढ़ाना होगा। फिर इसको हमने इस शब्द को समझाने के बाद आपको बताया था कि अगला जो शब्द है, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश के रूप में यहाँ पर घोषित किया गया, अर्थात इसको एक सॉवरेन स्टेट के रूप में डिफाइन किया गया। सॉवरेन स्टेट का मतलब एक ऐसे देश से होता है जो अपने आंतरिक और बाह्य मामलों में पूरी तरह से निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हो। जैसे आप कहते हो कि आप सशक्त हो चुके हो, मजबूत हो चुके हो, आप अपने विषय में निर्णय लेने में सक्षम हो, अर्थात अगर आपकी उम्र 18 वर्ष से ज़्यादा है तो आप क्या हो जाते हो, मेजर हो जाते हो, आप हर जगह अपने आप को प्रेजेंट करते हो, आप हर तरह के निर्णय लेने में सक्षम हो जाते हो। ठीक इसी तरह से जब कोई देश अपने यहाँ पर किस तरह की उसकी अर्थव्यवस्था होगी, शासन प्रणाली कैसी होगी, सामाजिक व्यवस्था कैसी होगी, अगर वह डिसाइड कर पा रहा है, अर्थात आंतरिक मामलों को अपने हिसाब से चला पा रहा है, तो वह संप्रभु है। लेकिन आंतरिक मामलों के साथ साथ बाह्य मामलों में भी उसको संप्रभुता उसके पास होने चाहिए, अर्थात उसकी विदेश नीति कैसे होगी, दूसरे देशों से उसके संबंध कैसे होंगे, वह किस देश के साथ व्यापार करेगा या नहीं करेगा, अगर उसको यह डिसाइड करने का अधिकार है तो क्या होगा, संप्रभु। और कल मैंने आपको इंडिया के साथ साथ आजाद हुए पाकिस्तान के विषय में मैंने बताया था कि पाकिस्तान कुछ मामलों में अपने आप को संप्रभु घोषित करता है, लेकिन उसकी संप्रभुता का उल्लंघन अमेरिका के द्वारा कई बार किया जा चुका है। अमेरिकी सेनाएं, अमेरिकी फौज जो है कि पाकिस्तान में जाती हैं और वहां पर छुपे हुए आतंकियों को मार आती हैं बिना पाकिस्तान को इन्फॉर्म किए। ये क्या हुआ, पाकिस्तान की संप्रभुता का उल्लंघन हुआ। हालांकि पाकिस्तान इस पर केवल नाराजगी व्यक्त कर पाता है और कुछ नहीं कर पाता है। जबकि मैंने आपको बताया था कि भारत जब आजाद हुआ तो भारत के ऊपर भी दबाव था कि वो किस खेमे में जाए, अमेरिका के खेमे में जाए जो कि पूंजीवादी व्यवस्था को लेकर बढ़ रहा था, या फिर वह यूएसएसआर की ओर जाए जो कि एक समाजवादी या साम्यवादी आइडियोलॉजी को लेकर बढ़ रहा था। भारत ने कहा कि हमें किसी खेमे में नहीं जाना है, हम गुट निरपेक्ष रहेंगे। ये भारत की संप्रभुता को और सॉवरेनिटी को क्या करता है, प्रूव करता है। उसके बाद जो हमने कल एक शब्द आपको समझाया था वो है समाजवादी। समाजवादी शब्द ये बताता है कि जो हमारा समाज होगा उस समाज में पूंजीपति भी होंगे और गरीब भी होंगे, लेकिन राज्य यहां पर क्या करेगा, उसकी जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी। राज्य सभी को समान नजरिए से देखेगा। उत्पादन के जो साधन होंगे उस पर पूंजीपति का भी अधिकार होगा, लेकिन गरीबों के अधिकार में भी संपत्ति होगी। यहां पर ऐसा नहीं होगा कि पूरी संपत्ति को किसी एक व्यक्ति को सौंप दिया जाए। यहां पर क्या होगा, राज्य एक कंट्रोलर के रूप में होगा, एक रेगुलेटर के रूप में होगा जो ये देखेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है, कोई ऐसी नीति तो नहीं अपनाई जा रही है जिससे पूंजी या उत्पादन के सभी साधनों का केंद्रण एक व्यक्ति के पास हो जाए। दूसरा मैंने बताया था कि जो समाजवादी राज्य होते हैं वह कल्याणकारी नीतियां अपनाते हैं, और मैंने आपको बताया मनरेगा से लेकर पीडीएस तक जितनी सरकार की योजनाएं हैं वो सरकार के समाजवादी लक्ष्य को बताती हैं। और इसी क्रम में आज जो शब्द को हमें डिटेल में डिफाइन करना है वह है पंथ निरपेक्ष। ठीक है, पंथ निरपेक्ष। और इसके लिए इंग्लिश में जो वर्ड यूज हुआ है उसको देख लीजिए, वह है आपका सेकुलर। अब ये एक इतना सिंपल और सादा शब्द है कि जिसको लेकर कई तरह की डिबेट हो जाती है। होता क्या है कि जो शब्द कई तरह के डायनामिक आयामों को अपने आप में समेटे होता हो, होता है, उसको लेकर कई तरह की बातें उठती हैं। तो यहां पर हमें यह समझना है कि आखिर ये पंथ निरपेक्ष और सेकुलर क्या एक ही हैं, और इन्हीं से आप देख सुने होंगे एक शब्द और निकल कर आता है और वह है धर्मनिरपेक्ष। तो यहां पर हम समय समझना है पंथ निरपेक्ष को, लेकिन हम समझेंगे कि क्या भारत पंथ निरपेक्ष है या फिर धर्मनिरपेक्ष है, और अगर भारत सेकुलर है तो क्या सेकुलर उसी रूप में है जिस रूप में हमारे पश्चिमी देश हमें देखने को मिलते हैं। तो जो आज का शब्द है इसमें हमें बात करना है पंथ निरपेक्ष पर। ठीक है, चलिए एक बार बता दीजिए आवाज पहुंच रही है कि नहीं। Good evening, good evening, good evening. Please एक बार मुझे बता दीजिए, एक बार कंफर्म कर दीजिए। ठीक है, प्लीज एक बार बता दीजिए जल्दी, फिर हम स्टार्ट करें। तो आपको जो शब्द आज समझना है वह है, एक सेकेंड, हमें एक शब्द समझना है सेक्युलर। और सेक्युलर को सबसे पहले हम, चूंकि यह जो शब्द है अंग्रेजी का शब्द है, तो देखेंगे कि आखिर ये शब्द आया कैसे, और जब ये शब्द अस्तित्व में आया तो ये किस अर्थ को लेकर आया, और फिर हम देखेंगे कि जो हमारा देश है वह किस रूप में सेकुलर नजर आता है। उसके बाद एक शब्द जिसका उल्लेख हमारे संविधान में हिंदी संस्करण में किया गया है वह है पंथ निरपेक्ष। तो हम इस शब्द को देखेंगे कि आखिर पंथ निरपेक्ष क्या होता है, और फिर इसी के साथ एक और शब्द जिसका हम प्रयोग करते हैं वह है धर्मनिरपेक्ष, इसको हम देखेंगे। अगर इन तीन शब्दों को हमने समझ लिया तो आज की हमारी जो क्लास है वो क्या हो जाएगी, सफल हो जाएगी। क्लियर है? चल अब देखिए सेक्युलर, सेक्युलर अर्थात इसको हम दोनों शब्दों से हिंदी में अगर हम देखें तो इसके लिए हम दोनों शब्द यूज कर लेते हैं, और वह है पंथ निरपेक्ष, वह है पंथ निरपेक्ष, और दूसरा है धर्मनिरपेक्ष, दूसरा है धर्मनिरपेक्ष। हम ये दोनों शब्दों को क्या कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं, लेकिन आगे चलकर मैं डिफाइन करूंगा कि आखिर कौन सा शब्द हमें यूज करना चाहिए। अभी तो दरअसल हमें क्या करना है, सेक्युलर शब्द जो आया है इसको हमें समझना है। ठीक है, अब मैं इसकी जर्नी को एक स्टोरी के फॉर्म में आपको बताता हूं, जिससे आप इस शब्द से थोड़ा सा जुड़ाव महसूस कर पाएं और इस शब्द के इतिहास और भूगोल को थोड़ा सा समझ पाएं।
ठीक है, तो देखिए जो सेक्यू सेकुलरिज्म, ठीक है, अर्थात जो पंथ निरपेक्ष की अवधारणा है ये कैसे आई, इसको समझने के लिए हमें क्या करना होगा, यूरोप में जाना होगा। क्योंकि ये पश्चिमी शब्द है, सेक्युलरिज्म इंग्लिश का जो शब्द है वो वहीं से आया है और ये अवधारणा भी वहीं से आई है, तो इससे हमें वहीं से समझना होगा। हम यूरोप में आते हैं और यूरोप में कब आते हैं, हम आते हैं पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी। अब पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में अगर आप आएंगे तो यहाँ पर यूरोप को जब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा यहाँ पर चर्च का प्रभाव बहुत ज़्यादा है, चर्च का प्रभाव बहुत ज़्यादा। देखिए मैं शब्द जो डिफाइन कर रहा हूं वो है सेक्युलर, ठीक है। तो हमें इस शब्द के पहले इतिहास को समझ लें, फिर हम भारतीय कंडीशन को देखेंगे और फिर हम समझेंगे कि आखिर संविधान में पंथ निरपेक्ष शब्द हिंदी में क्यों लिखा है, धर्म निरपेक्ष शब्द क्यों नहीं लिखा हुआ है, इसको हम समझेंगे, ठीक है। तो अगर हम आप इस शब्द के अर्थ को जानते हैं, सेकुलर शब्द का अर्थ क्या होता है, सामान्यतः जो किताबों में लिखा होता है कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, राज्य धर्म के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा, यही सब चीजें आप जानते हैं। हम इन चीजों को भी देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें क्या करना है, यह जो शब्द जिस तरह से आया है उसको हमें क्या करना है, समझना है। क्लियर है? तो हम कह रहे हैं यूरोप में पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जब आप आएंगे तो यहां पर क्या हुआ, चर्च का प्रभाव बहुत ज्यादा दिखा है। और चर्च का जो प्रभाव है ये किस धर्म से जुड़ा हुआ है, यह जुड़ा हुआ है ईसाई धर्म से, है ना। और ईसाई धर्म से जब ये जुड़ा हुआ प्रभाव है, चर्च का प्रभाव है, चर्च का प्रभाव इतना ज्यादा था, इतना ज्यादा था कि राजा तक क्या करते थे, इसका यहाँ पर चर्च का अनुसरण करते थे। अर्थात चर्च बताता था कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। इसी क्रम में आप अगर चर्च का प्रभाव देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, रोमन साम्राज्य को देखना होगा। और रोमन साम्राज्य को देखेंगे तो रोमन साम्राज्य ने क्या कर दिया था, ईसाई धर्म को राज्य का धर्म घोषित कर दिया। ईसाई धर्म को राज्य का धर्म घोषित कर दिया। राज्य का धर्म घोषित करने का मतलब क्या है, राज्य का धर्म घोषित करने का मतलब क्या है कि उस राज्य में रहने वाले सभी लोगों के लिए यही धर्म होगा और इसी का क्या करना होगा, अनुसरण करना होगा। अब ये जो चर्च वाली व्यवस्था है, यह पहले जब इसका विकास हुआ होगा तो इसका स्वरूप कुछ और रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है हर सामाजिक व्यवस्था में या धार्मिक जो है कि जो प्रक्रिया होती है उसमें कई तरह के जो है कि विसंगतियां आ जाती हैं। और इसी प्रकार की एक विसंगति आप चर्च के कंडीशन में भी देखेंगे।
यहाँ पर क्या था कि जो ईसाई धर्म है इसमें आपने सुना होगा कि यहाँ पर दो सेक्ट होते हैं। सेक्ट का मतलब होते हैं, जैसे आपने कैथोलिक सुना होगा, प्रोटेस्टेंट सुना होगा। कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट दोनों क्या है, दोनों ईसाई धर्म को ही मानते हैं, लेकिन इनकी मान्यताएं क्या हैं, अलग-अलग हैं। तो जो प्रारंभ में जो चर्च हुए थे वह कौन से थे, कैथोलिक चर्च ही थे। तो देखिए कैथोलिक चर्च किसी समय काल में, और कौन सा समय काल है, पंद्रहवीं और जो है कि सोलहवीं शताब्दी, कैथोलिक चर्च का जो प्रभाव था वो बहुत ज्यादा था और कैथोलिक चर्च कुछ विसंगतियों से घिर गया था। किस प्रकार की, कैथोलिक चर्च क्या करते थे, यह पैसा लेकर, ये धन के बदले में क्या कर देते थे, ये कई तरह के पास देते थे, कई प्रकार के लेटर जारी करते थे। और ये पास और लेटर का संबंध किस तरह से था कि अगर आपने कोई पाप किया, ठीक है, आपसे कोई पाप हो गया, आप चर्च जाओ और चर्च से कहो कि, या वहां पर जो पोप हैं उनसे कहो कि हमसे ये पाप हो गया, वो कहेंगे कोई बात नहीं, आप यहाँ पर पैसा चढ़ा दो, हम आपको एक लेटर जारी करते हैं, आप पापों से मुक्त हो गए। या ठीक इसी तरह से आप धन दे दो तो हम आपके स्वर्ग में आपकी व्यवस्था क्या करेंगे, करवा देंगे। चर्च इस प्रकार के क्या करने लगे, लेटर जारी करने लगे। और इसी के कारण, इस प्रकार के लेटर के कारण कुछ लोगों को जो बौद्धिक रूप से जागरूक थे या जो अपने धर्म में हो रहे उस परिवर्तन को अच्छे से नोट कर रहे थे, उनको लगा कि नहीं, ये जो धर्म है ये अपने रास्ते से भटक चुका है और यहाँ पर करप्शन के साथ-साथ कई तरह की विसंगतियां हो रही हैं। अर्थात व्यक्ति क्या कर रहा है, पाप कर रहा है, कई तरह के अन्याय और अत्याचार कर रहा है और पैसे के, पैसे को देकर लेटर प्राप्त करके वह क्या कर रहा है, पारलौकिक अर्थात इस दुनिया से ऊपर की अपनी व्यवस्था को सुनिश्चित कर रहा है, जबकि इसके कोई प्रमाण यहां पर दिख नहीं रहे। तो चर्च क्या हुआ, एक शक्ति का केंद्र बनने लगा और शक्ति के इस केंद्र को आ, कौन डील कर रहा था, कैथोलिक चर्च। और इसी के खिलाफ इन्होंने, इसी कैथोलिक चर्च के खिलाफ एक नाम आपने सुना होगा और वह थे Martin Luther. Martin Luther Martin Luther ने चर्च के इस प्रभाव को चुनौती दी और उन्होंने क्या किया, किताबों को लिखना प्रारंभ किया, किताबें लिखी, नोट्स लिखे और उसमें उन्होंने कहा कि जो यह चर्च क्या कर रहा है, जो ये इस प्रकार के लेटर जारी कर रहा है, यह या पाप की माफी के लिए यह जो लेटर जारी किया जा रहा है, जो पास दिया जा रहा है, ये गलत है। कोई भी धर्म इस तरह की चीजों को स्वीकार नहीं कर सकता या किसी भी धर्म के मूल में इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है कि आप यहीं पर धन दे दो और आपके पाप माफ हो जाएं, या फिर आप यहाँ पर पैसा दे दो तो आपको स्वर्ग में कोई स्थान फिक्स हो जाए। इस प्रकार की कोई व्यवस्था जो है कि ईसाई धर्म में नहीं है। ये बात कौन कह रहे हैं, मार्टिन लूथर। इनका नाम आपने सुना होगा।
और मार्टिन लूथर ने क्या किया, यह 1517 की बात है, 1517 में उन्होंने कई किताबों के माध्यम से चर्च के खिलाफ लिखना और बोलना चालू किया। धीरे-धीरे मार्टिन लूथर के जो विचार हैं ये क्या होने लगे, लोकप्रिय होने लगे। हालांकि चर्च ने चर्च ने इनको क्या कहा, इनको कहा ये दिमागी रूप से इनका दिमाग खराब हो गया है, लेकिन बात क्या है, चूंकि विचार था तो विचार क्या करेगा, अपना आकार जरूर ग्रहण करेगा। धीरे धीरे ये विचार क्या होगा, बढ़ने लगा। और इस विचार को मानने वाले लोग कौन कहलाए, वह कहलाए प्रोटेस्टेंट। प्रोटेस्टेंट, एक सेकेंड, ये जो विचार है ये बढ़ने लगा और यह जो लोग जो ईसाई धर्म को तो मानते थे लेकिन इस प्रकार की कुरीतियों का ये लोग विरोध करने लगे। और जब यह लोग विरोध करने लगे तो धीरे-धीरे क्या हुआ, प्रोटेस्टेंट प्रोटेस्ट तो प्रोटेस्टेंट जो है कि अस्तित्व में आए। अर्थात इन्होंने कहा कि हम ईसाई धर्म मानते हैं लेकिन चर्च के इन आडंबरों का इन्होंने क्या किया, विरोध करना चालू कर दिया। तो यहाँ पर क्या हुआ, हम ये देख रहे हैं कि जो चर्च कभी बहुत शक्तिशाली हुआ करता था उसमें कुछ कुरीतियां आईं और कुरीतियां किसके आधार पर आईं, धर्म के नाम पर आईं, और उसी का विरोध मार्टिन लूथर ने किया। और उसके बाद एक नया समूह उभरने लगा जो चर्च की इस व्यवस्था के अगेंस्ट में था और वह कहलाए प्रोटेस्टेंट। अब ये जो प्रोटेस्टेंट थे यह कहते थे कि ठीक है, ईसाई धर्म है, उसकी मान्यताएं हैं, हम उन मान्यताओं को स्वीकार करते हैं, लेकिन ये जो चर्च है जिसका प्रभाव इतना ज्यादा है कि ये आदेश जारी कर रहा है, ये ठीक नहीं है, यह ठीक नहीं है। धीरे धीरे क्या हुआ, ये जो प्रोटेस्टेंट थे इनका विवाद कैथोलिक से बढ़ने लगा। अर्थात कैथोलिक ईसाई और प्रोटेस्टेंट के बीच में क्या हुआ, विवाद बढ़ने लगा। इसके बीच में क्या हुआ, यह विवाद बढ़ने लगा और इस विवाद ने क्या किया, हिंसक रूप अख्तियार कर लिया। इसने क्या किया, हिंसक रूप अख्तियार कर लिया। अगर आप इसको देखें तो 1618 में, 1618 से लेकर 1648 तक एक क्या होता है, तीस, तीस वर्षीय युद्ध होता है। एक 30 वर्षीय युद्ध होता है, ठीक है। एक क्या होता है, एक 30 वर्षीय युद्ध, 30 साल का एक 30 इयर्स वॉर प्रारंभ होता है। और इस वॉर में क्या हो रहा है, इस युद्ध में क्या हो रहा है, एक तरफ है कैथोलिक, एक तरफ है कैथोलिक और दूसरे तरफ है प्रोटेस्टेंट।
यह क्या कह रहे हैं, यह कैथोलिक व्यवस्था वाले कह रहे हैं कि चर्च का प्रभाव उसी तरह से बना रहेगा, चर्च का जो प्रभाव है वह उसी रूप में बना रहेगा, ठीक है। जबकि जो प्रोटेस्टेंट हैं ये चर्च में, चर्च के प्रभाव में कटौती की मांग कर रहे हैं, यह कटौती में मांग कर रहे थे। और इस तरह से एक क्या हुआ, एक युद्ध प्रारंभ हुआ और यह जो युद्ध है यह काफी हिंसक हो गया। अर्थात ये जो 30 वर्षीय युद्ध था इसमें क्या हुआ, इसमें हिंसा प्रारंभ हो गई और हिंसा एक दो वर्ष नहीं चली, यह हिंसा 30 वर्ष तक चली। स्वाभाविक है इस हिंसा को देखकर लोग एक चीज पर सुनिश्चित हो गए और वो ये है कि धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर जब हिंसा होगी तो वह हिंसा क्या करेगी, यह कई लोगों को उनकी जान से क्या कर सकती है, बेदखल कर सकती है, अर्थात जीवन के अधिकार को, जीवन के अधिकार को छीन सकती है। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा है कि धर्म के नाम पर लड़ाई हो रही है और धर्म के नाम पर जब लड़ाई हो रही है तो इस लड़ाई में कोई भी किसी भी पक्ष का हो उसके जीवन के अधिकार को क्या हुआ, खतरा उत्पन्न होने लगा। ऐसे में इस 30 वर्षीय युद्ध को रोकने के लिए एक समझौता हुआ, यह एक समझौता हुआ और यह जो समझौता हुआ इसको आ, समझौते को पीस ऑफ वेस्टफेलिया के नाम से जाना जाता है। इसको peace of Westphalia, beast of Westphalia, ये कहां पर है? ये जर्मनी में एक स्थान है, जर्मनी में एक स्थान है। वहां पर एक समझौता हुआ और जो समझौता हुआ वहां पर एक बात निकल कर आई और वह है संप्रभुता की, वह है संप्रभुता की, सोवरेनिटी की। अब प्रश्न आएगा कि सर हम शब्द समझ रहे थे सेक्युलर, उस सेक्युलर शब्द में संप्रभुता कहां से आ गई? देखिए हुआ क्या, चूंकि हमने कहा इस समय तक जो चर्च का प्रभाव है, चर्च का प्रभाव है वह बहुत ज्यादा पड़ गया था और चर्च क्या करने लगा था, यह देशों को आदेश जारी करने लगा था और आदेश को मानना एक तरह से बाध्यकारी प्रकृति का होने लगा था। राज्यों के ऊपर क्या था, यह बाध्यकारी प्रभाव होने लगा था। तो पीस ऑफ, पीस ऑफ जो वेस्टफेलिया होता है जो कि 1648 में होता है, इसमें यह कहा गया कि सभी राज्य क्या होंगे, संप्रभु होंगे और वह किसी चर्च के अधिकार को, किसी चर्च के आदेश को मानने के लिए, आदेश को मानने के लिए बाध्य नहीं है, क्योंकि जो लड़ाई थी वह किस पर थी? वह धर्म के आधार पर शासन को चलाने की थी। ये जो 30 वर्षीय युद्ध हुआ जिसमें हिंसा हुई, इसमें भी यही था कि कौन सा धर्म कितना प्रभावी होगा, उसकी बात को किस रूप में स्वीकार किया जाएगा। तो इसीलिए यहां पर संप्रभुता की बात की गई और कहा गया कि हमें संप्रभुता का सम्मान करना चाहिए। अर्थात कोई भी देश वह किसी भी धर्म को माने, वह किसी चर्च को माने या न माने, माने या न माने, हमें संप्रभुता का क्या करना चाहिए? सम्मान करना चाहिए। अगर हम संप्रभुता का सम्मान नहीं करेंगे तो इसी प्रकार के हिंसक गतिविधियां होती रहेंगी। ये कब कहा जा रहा है? पीस ऑफ वेस्टफेलिया, ये जर्मनी में एक स्थान है, यहां तक बात हुई। अब देखिए यहां से धीरे धीरे आपको धर्म का प्रभाव और धर्म निरपेक्षता की बात कहां से आई, धीरे धीरे स्टोरी आगे बढ़ेगी। तो क्या यहां पर हम समझ पाए 1648 तक की घटना को हम समझ पाए? एक बार बता दीजिए प्लीज, एक बार बता दीजिए प्लीज, बता दीजिए यहां तक समझ पाए कि नहीं, प्लीज बता दीजिए। देखो हमें जब यह समझना है कि आखिर ये सेकुलर शब्द कहां से आया, तो स्वाभाविक है ये जो शब्द आया होगा अचानक निकल कर नहीं आया, इसका बड़ा ही खूनी इतिहास है। जब आप इस चीज को समझोगे तब समझोगे कि आखिर सेकुलर शब्द कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि धर्म के आधार पर लड़ाइयां पहले से होती रही हैं और बहुत भयानक लड़ाइयां हुई हैं। यूरोप में इस चीज को आप देखोगे तो बहुत मजबूत तरीके से आप समझ पाओगे, ठीक है। डॉटर ऑफ बा-, तिरुपति बालाजी कह रहे हैं सर, हाँ सर मुझे आज पहली बार यह पता चला। आ, शालिनी दीक्षित सर इसकी नोट्स कैसे बनाएं? जैसे मैं लिख रहा हूं ऐसे नोट करते चलो, इसका पीडीएफ नहीं मिलेगा तो आपको क्या करना होगा, चूंकि मैं खुद लिख कर पढ़ा रहा हूं तो जैसे मैं नोट्स बनाते चल रहा हूं ऐसे बनाते चलिए। चल आगे बढ़िए, ठीक है। तो देखिए हमने यहां पर एक शब्द हमें मिल गया पीस ऑफ वेस्टफेलिया के तहत संप्रभुता। तो जो आज मॉडर्न हम विचारधारा सॉवरेन के देखते हैं, सॉवरेनिटी की देखते हैं, संप्रभुता की देखते हैं, वो कहां से निकल कर आया? यहां से निकल कर आया, वेस्ट, पीस ऑफ वेस्टफेलिया से। और संप्रभुता क्यों जरूरी है? ताकि वो राज्यों, अ, वो चर्च के आदेश को इग्नोर कर सके, डिनाई कर सके। आप समझिए इससे पहले व्यवस्था क्या है, चर्च ने यूरोप के लिए या किसी क्षेत्र विशेष के लिए जो आदेश जारी कर दिया उसको मानना है।
ऐसे कंडीशन में राज्य क्या है, वो धर्म के प्रभाव के तले दबा हुआ है। ऐसे में न सिर्फ उस राज्य का बल्कि उस राज्य में रहने वाले ऐसे लोग जो उस धर्म से अपने को अलग रखना चाहते हैं, उनके ऊपर मुसीबत आ पड़ती थी। और धर्म का प्रभाव ऐसा था कि राजा भी उसको इग्नोर नहीं कर पा रहे थे। ऐसे में जरूरी हुआ कि संप्रभुता का विचार लाया जाए। लेकिन हमें तो क्या समझना है, हमें समझना है कि सेकुलर शब्द कहां से आया। अभी नहीं आएगा, थोड़ा सा समय लगेगा, सेकुलर शब्द को भी लेकर आएंगे, ठीक है। तो यहां तक की जर्नी हो चुकी है 1618 से लेकर 1648। समय आगे बढ़ता है और इसमें एक नाम आता है और इस नाम को आपने सुना होगा, John Locke. John Locke, John Locke का नाम सुना है आपने। इनको उदारवाद का जनक माना जाता है, इनको उदारवाद का जनक माना जाता है। अब जो जॉन लॉक, जॉन लॉक थे, इन्होंने कहा, इन्होंने ये कहा कि जो धर्म है, जो धर्म है वह धर्म का अति प्रभाव राज्य के लिए क्या है, खतरा है, राज्य के लिए खतरा है। अर्थात अगर धर्म के आधार पर हस्तक्षेप किया जाएगा तो कोई राज्य क्या होगा, सुरक्षित नहीं रहेगा। इनका यहां पर कहना यह चाहते हैं कि अगर कोई राज्य, कोई राज्य धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर शासन करे, धर्म के आधार पर शासन करे तो वहां पर क्या होगा, शांति स्थापित नहीं हो पाएगी, शांति स्थापित नहीं हो पाएगी। अर्थात राज्य का कोई धर्म नहीं होना चाहिए, यह, यह बात कहना चाह रहे हैं। तो इन्होंने यहां पर सेकुलर शब्द नहीं दिया है, ध्यान दीजिएगा, बस ये एक विचार रख रहे हैं। विचार क्या रख रहे हैं कि जो राज्य है उस राज्य का कोई धर्म नहीं होना चाहिए। इसका मतलब मान लो पाकिस्तान है, पाकिस्तान को यह नहीं करना चाहिए कि उसका एक राजकीय धर्म है। कोई भी देश ए बी सी डी कोई भी देश हो, उस देश का अगर कोई राजकीय धर्म है, इसका मतलब उसका पालन उस राज्य के सभी लोगों को करना है। तो ये कंडीशन ठीक नहीं है, क्योंकि वहां पर बहुत से ऐसे लोग हो सकते हैं जो ईश्वर के अस्तित्व को ना स्वीकार करें या फिर ईश्वर के उसी स्वरूप को उसी रूप में स्वीकार ना करें, तो उनके लिए तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा। दूसरा, जब राज्य का धर्म होगा तो हर राज्य का अपना धर्म हो सकता है, तो राज्य क्या करेंगे, अपने अपने धार्मिक प्रभाव को बढ़ाने के लिए आपस में संघर्ष करेंगे। तो इन्होंने ये कहा कि स्टेट आधारित अर्थात राज्य आधारित धर्म क्या करेगा, शांति के लिए खतरा है।
अर्थात इन्होंने यह कहा कि राज्य धीरे धीरे, इन्होंने नहीं, आगे बाद में, बाद में है जो विचारधारा है, बाद में है जो विचारधारा है, इसी तरह के विचार बढ़ने लगे और धीरे धीरे इस पर सहमति बनने लगी। इस चीज पर सहमति यहां पर बनने लगी, वह यह थी कि राज्य और धर्म के बीच में, राज्य और धर्म के बीच में एक क्या होना चाहिए, एक दीवार होना चाहिए, एक दीवार होना चाहिए। अर्थात राज्य अलग हो और धर्म अलग हो। यहां पर इस चीज पर सहमति बनने लगी। अगर राज्य और धर्म एक ही होगा, अर्थात मान लो यह एक राज्य है और यह एक राज्य ए है, इसने कहा कि हम धर्म एक्स मानते हैं, यहां पर एक राज्य है बी, इसने कहा हम वाई धर्म मानते हैं, यहां पर एक राज्य है सी, इसने कहा हम जेड धर्म मानते हैं। अब क्या होगा, ये धर्म के नाम पर आपस में क्या होंगे, यह लड़ते रहेंगे और इनका जो संघर्ष है वह क्या होगा, तनाव का कारण बनेगा। ये न सिर्फ आपस में लड़ेंगे बल्कि एक राज्य में भी जो नागरिक होंगे, जो लोग होंगे, वह उस धर्म के दबाव में होंगे, जबकि हो सकता है उसमें से बहुत से लोग ऐसे हों जो धर्म को उसी रूप में ना मानते हों। तो यहां पर कहा गया कि राज्य और धर्म के बीच में क्या होना चाहिए, अलग-अलग, अ, एक दीवार होना चाहिए, दोनों को अलग होना चाहिए। इसका मतलब यह है, सहमति यह बनी, राज्य अलग हो और धर्म अलग हो, और राज्य और धर्म अलग-अलग सत्ता हो। धर्म वहां पर जो इस राज्य में हो वह क्या करे, वह व्यक्ति के, वह व्यक्ति के धा-, व्यक्ति को बताए कि आपका धार्मिक आचरण क्या होना चाहिए, और जो राज्य है वह क्या करे, शासन चलाए। अर्थात शासन कैसे चलेगा यह रा-, यह धर्म ना बताए, धर्म यह आदेश जारी ना करे कि शासन कैसे चलेगा। राज्य अर्थात उसकी व्यवस्थाएं अपने हिसाब से चले और धर्म क्या हो, व्यक्ति केंद्रित हो। व्यक्ति धर्म व्यक्ति को बताए कि आपको किस प्रकार का धार्मिक जीवन जीना चाहिए, ना कि धर्म यह बताए कि शासन कैसे चलना चाहिए। क्या इस चीज को समझ पाए आप? क्या इस चीज को समझ पाए? क्या इस चीज को समझ पाए? प्लीज यहां बता दीजिए, प्लीज इसको बता दीजिए, क्या इसको हम समझ पाए हम लोग? मुस्कान लेकिन सर नोट्स को लैंग्वेज नहीं दे पा रहे हैं। बच्चे लैंग्वेज ही तो देना खेल है। देखो मैं सब कुछ, देखो मैं तो लिख रहा हूं, है ना, लिख लिख के पढ़ा रहा हूं, तो जिस तरह से मैं लैंग्वेज दे रहा हूं ऐसी लैंग्वेज देने का प्रयास करो, क्योंकि कोई नोट्स आपके साथ एग्जाम हॉल तक नहीं जाएगा, कोई पीडीएफ आपके साथ एग्जाम हॉल तक नहीं जाएगा, जो जाएगा वो दिमाग में। तो अगर आप लैंग्वेज नहीं दे पाओगे तो भले ही आपके दिमाग में कितनी भी चीजें हैं वह पेपर पर नहीं उतर पाएंगी। तो लैंग्वेज देना तो आपको सीखना होगा। समझ गए यहां पर? चले आगे बढ़ें। चल, तो यहां पर धीरे धीरे इस विचार पर सहमति बनने लगी कि राज्य और धर्म क्या होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए। इसी में एक नाम और जुड़ता है और वह जो नाम है वह है थॉमस जेफरसन। थॉमस जेफरसन। अब मुझे बता, क्या किसी को पता है कि थॉमस जेफरसन का नाम कहां आता है? क्या आप में से किसी ने थॉमस जेफरसन का नाम सुना है? थॉमस जेफरसन का नाम सुना है? प्लीज बता दीजिए, किसी ने थॉमस जेफरसन का नाम सुना है? बताओ, किसी ने नाम सुना हो तो क्या सुने हैं फिर? थॉमस जेफरसन का अगर नाम नहीं सुने तो फिर क्या सुने हो? प्लीज बताइए। पहली बार सुने हैं, चलो। थॉमस जेफरसन ये क्या थे? यूएसए के राष्ट्रपति रह चुके हैं। 1801 से लेकर 1809 तक का कार्यकाल है, आई थिंक इतना ही कार्यकाल है। इसमें यह यूएसए के क्या रह चुके हैं, यह प्रेसिडेंट रह चुके हैं। और इन्होंने एक बात कहा, और वह जो बात है यह अमेरिका के संविधान में भी बहुत मजबूत तरीके से इसको इन्होंने मेंशन करवाया, और पूरे देश में इस व्यवस्था को बढ़ाने में थॉमस जेफरसन का बहुत बड़ा योगदान है। इन्होंने कहा कि राज्य और धर्म अलग-अलग होंगे, अर्थात राज्य व धर्म के बीच में, धर्म के बीच में इन्होंने क्या किया, अलगाव की बात की। राज्य और धर्म के बीच में इन्होंने अलगाव की बात की, और इन्होंने यह सुनिश्चित किया, यह अमेरिका में इन्होंने यह सुनिश्चित किया कि राज्य क्या करेगा, ध्यान दीजिएगा, राज्य या शासन व्यवस्था, शासन व्यवस्था धर्म, धर्म के, धर्म के आधार पर नहीं चलाएगा, धर्म के आधार पर नहीं चलाएगा। अर्थात जो राज्य होगा उसकी जो शासन व्यवस्था है, उसकी जो शासन व्यवस्था है वह कैसे चलेगी? वह संविधान से चलेगी या फिर लोकतांत्रिक नियमों से चलेगी। लोकतांत्रिक जो नियम बनाए जाएंगे उससे चलेगी, ना कि राज्य, ना कि धर्म क्या करेगा, धर्म राज्य को आदेश नहीं देगा, राज्य को आदेश नहीं देगा। यह बात इन्होंने बहुत स्पष्ट तौर पर यहां पर कह दिया। अब ये बात कहने वाला जो व्यक्ति है इसकी बातों में क्या है, दम है। और दम इस बात से है क्योंकि इन लोगों ने, ध्यान दीजिए, एक बात कहां की जा रही है, यह बात की जा रही है यूएसए में। और यूएसए के जो लोग थे वो कौन लोग थे? यह लोग वही तो थे जो यूरोप से आए थे। यूरोप में, यूरोप के विभिन्न क्षेत्रों से आए हुए लोग ही तो थे। इन्होंने यूरोप में देखा था कि धर्म किस तरह से, धर्म किस तरह से क्या करता है, लोगों के जीवन में हस्तक्षेप देता है। और जीवन में हस्तक्षेप होना इसका मतलब है कि व्यक्तित्व का विकास नहीं हो पाता, व्यक्तित्व का विकास नहीं हो पाता। इसी चीज को लेकर यह अवेयर थे और इसीलिए इन्होंने कहा कि नहीं, हम यूरोप वाली व्यवस्था को यहां पर लागू नहीं करेंगे, हम यहां पर राज्य को और धर्म को अलग-अलग रखेंगे। अर्थात दोनों के बीच में क्या होगी, एक दीवार होगी, और ये जो दीवार होगी ये अंबुजा सीमेंट से भी ज्यादा मजबूत होगी। इसका मतलब यह है कि ना तो राज्य, ध्यान दीजिएगा, ना तो राज्य क्या करेगा, यह धर्म के लिए कानून बनाएगा, और ना ही धर्म क्या करेगा, राज्य को चलाएगा। दोनों की सत्ता अलग-अलग होगी और दोनों अपने अपने हिसाब से क्या करेंगे, अपनी प्रक्रिया, अपने कार्य को चलाएंगे। राज्य की जिम्मेदारी होगी शासन व्यवस्था को चलाना और धर्म की जिम्मेदारी होगी लोगों को धार्मिक शिक्षा देना या लोगों को व्यक्तिगत स्तर पर व्यक्तिगत जीवन में किस तरह के धार्मिक मूल्यों का पालन करना चाहिए, यह राज्य व्यक्ति को बताएगा, इंडिविजुअल्स को बताएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी देश का व्यक्ति हूं, है ना, हूं ना, है कि नहीं, तो यहां पर अगर कोई धार्मिक सत्ता है तो वह मुझे आदेश दे सकती है कि मेरा जीवन ऐसा होना चाहिए। वह धार्मिक सत्ता मेरे देश के लिए आदेश जारी नहीं कर सकती है कि यहां पर इस तरह के धार्मिक कर्मकांड होंगे या धार्मिक आचरण किया जाएगा। समझ पाए क्या इस चीज को समझ पाए हम लोग? क्या इस चीज को हम लोग समझ पाए?
क्या इस चीज को हम लोग समझ पाए? प्लीज बता दो बच्चों एक बार, क्या हम लोग समझ पाए कि नहीं? अब देखिए, यहां तक हम लोगों ने ये तो समझ लिया कि आखिर ये विचारधारा कैसे बढ़ रही है, लेकिन ये जो शब्द है, प्रश्न आएगा ये जो शब्द है सेक्युलर शब्द, ये कहां से आया? तो देखो सेक्युलर शब्द का जो अब क्या है इसका भी समझ लीजिए। एक घटना कब की है, 1801 से लेकर 1809 में यह बात की जा रही है। समय आता है 1851 का, समय आता है 1851, और 1851 में एक पत्रकार, एक व्यक्ति सामने आते हैं और उनका नाम है जॉर्ज जैकब होलियक ना, एक minute, George Jacob, George Jacob Holyoake, ठीक है, एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड दीजिएगा, थोड़ा सा यहां पर एक स्पेलिंग करेक्ट कीजिए, ठीक है। ये व्यक्ति थे, इन्होंने क्या किया, सेकुलर शब्द दिया। यहां से जॉर्ज जैकब होलियोक एक व्यक्ति थे, ये इंग्लिश पत्रकार थे, इन्होंने इस शब्द को आगे लेकर आए, जिस शब्द को हम यूज करते हैं वह शब्द है सेक्युलर। और सेक्युलर शब्द ये कैसे लेकर आए, इन्होंने कहा कि हम एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था, हम एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था बनाएंगे, एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था बनाएंगे जिसमें सभी धर्म के लोग, सभी धर्म के लोग एक साथ रहें, एक साथ रह सकें, रह सकें, लेकिन, लेकिन कोई भी धर्म क्या करे, उनको आदेश ना दे, सबके लिए आदेश जारी ना करे, सबके लिए आदेश जारी ना करे। अर्थात यहां पर यह कहा गया हम सभी धर्मों को मानेंगे। लोग क्या कर सकते हैं, वह किसी भी धर्म को मान सकते हैं, किसी भी धर्म को मान सकते हैं, और हम कोई भी व्यक्ति दूसरे धर्म की आलोचना नहीं करेगा, दूसरे धर्म की आलोचना नहीं करेगा। मैं अभी आपको इसको और समझाता हूं।
मतलब इन्होंने कहा कि हम एक ऐसे समाज का निर्माण करते हैं जहां पर हर धर्म के लोग एक साथ रह सकते हैं और सब लोग अपने अपने धर्म का क्या करें, पालन करें, कोई किसी के धर्म की आलोचना ना करे और धर्म भी सभी के लिए कोई आदेश जारी ना करे। तो यहां पर इस व्यवस्था को कहा गया कि यह जो व्यवस्था होगी वह कौन सी व्यवस्था होगी, यह होगी सेक्युलर व्यवस्था। और यही सेक्युलर व्यवस्था आगे चलकर राज्यों के संदर्भ में भी प्रकट हुई, क्योंकि जो सेक्युलर का विचारधारा था कि राज्य और धर्म क्या होंगे, अलग-अलग होंगे, ये सभी तक ये विचारधारा पहुंच चुकी थी। उसी में जब इन्होंने कहा कि हम एक ऐसे समाज का निर्माण करेंगे जिसमें सभी धर्मों के लोग भले एक साथ रहें, लेकिन कोई भी धर्म सभी के लिए कोई आदेश जारी नहीं करेगा, सब किसी के लिए कोई आदेश जारी नहीं करेगा, और साथ ही साथ यहां पर प्रत्येक व्यक्ति अपने धर्म को मानेगा, किसी धर्म की आलोचना वो ना करे, क्योंकि धर्म क्या है, व्यक्तिगत जीवन का भाग है, ना कि राज्य के जीवन का भाग है। क्योंकि जो चीजें व्यक्तिगत हैं वह व्यक्ति के स्तर तक सीमित होनी चाहिए। और सभी लोग, जैसे मैं कहूं कि मेरे पास पैसा है या नहीं, यह मेरा व्यक्तिगत जीवन है, आपके पास पैसा है कि नहीं, यह आपका व्यक्तिगत जीवन। तो जब सभी चीजें इसी तरह से क्या होंगी, जुड़ी रहेंगे, सब लोग अपने अपने जीवन के व्यक्तिगत मूल्यों को लेकर व्यक्तिगत मानकर चलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। यहां से एक सेकुलर शब्द जो है वह निकल कर आया। समझ पाए आप लोग? क्या हम लोग इसको समझ पाए? ठीक है, समझ पाए यहां पर? अच्छा, आगे बढ़े। अब देखिए यहां से जो सेक्युलर, जो सेक्युलर शब्द है, जिसके लिए हमारे संविधान में पंथ निरपेक्ष शब्द, पंथ निरपेक्ष शब्द का प्रयोग किया गया है, इसके क्या अर्थ निकले, इसका क्या अर्थ निकला और इसके क्या लक्षण बताए गए, है ना, उसको समझ लीजिए कि आखिर यह बात कहां से आई। तो सेक्युलरिज्म की जो पश्चिमी अवधारणा है वह इस कुछ मूल्यों पर टिकी हुई है। क्या सहमति बनी अभी तक की पूरी जर्नी में, और ये जो जर्नी है कहां से स्टार्ट हो रही है? यह स्टार्ट हो रही है पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी से। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी से एक विचारधारा, एक संघर्ष, एक नया कॉन्सेप्ट उभरता हुआ अब कहां पर आ चुका है, अब 1851 तक आ चुका है। और अब जो, जो है कि सेकुलर की जो परिभाषा दी गई और जिसकी उम्मीद राज्यों से की गई, तो कोई राज्य अगर कोई राज्य यह कहे कि वह सेक्युलर है तो उसको क्या करना होगा, यह इसके लिए कुछ पैरामीटर्स बना दिए गए। पहला तो यह है कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, धर्म नहीं होगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका क्या मतलब हुआ? अर्थात भारत, मान लो भारत एक देश है, एक राज्य है, इंटरनेशनल लैंग्वेज में देश को हम राज्य के रूप में बोलते हैं ना, तो भारत ये नहीं कहेगा कि उसका एक यह धर्म है, सभी लोगों का इसका पालन करना चाहिए। अर्थात कोई देश अगर अपने साथ, अपने नाम के साथ सेकुलर शब्द जोड़ना चाहता है तो उस राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, अर्थात राजकीय धर्म नहीं होगा। राज्य का कोई धर्म ना होने का मतलब है कि उसका कोई राजकीय धर्म नहीं होगा, उसका कोई राजकीय धर्म नहीं होगा। राजकीय धर्म का मतलब यह है कि ऐसा धर्म जो राज्य के सभी लोगों को पालन करना पड़े, तो राजकीय कोई धर्म नहीं होगा, राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। अर्थात यह राज्य और धर्म के, राज्य व धर्म के अलगाव की बात करता है, राज्य और धर्म के अलगाव की बात करता है। तो पहला तो पॉइंट यह हो गया कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। सेकुलर होने के लिए कोई देश सेकुलर है कि नहीं, उसको पहले इस पॉइंट पर चेक करना होता है। दूसरा, इसका दूसरा जो बिंदु है वह यह है कि प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति अपने धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र है, अपने धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र है। प्रत्येक व्यक्ति अपने धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र है। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति की क्या होगी, धार्मिक स्वतंत्रता होगी, धार्मिक स्वतंत्रता होगी। आप कहेंगे सर ये बहुत बड़ी बात तो नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रारंभ में क्या हो रहा था कि प्रत्येक राजा अपने देश में क्या कर रहा था, रा, किसी धर्म को राजकीय धर्म घोषित कर दे रहा था। इसका मतलब वहां के लोगों को अब कोई धार्मिक स्वतंत्रता नहीं है। वह जो राजा ने जिस राज्य, जिस राजा ने जो भी धर्म को राज्य का धर्म घोषित कर दिया, सभी को उसी धर्म को मानना होगा। जबकि ये विचार कहता है कि भैया धर्म क्या है, एक व्यक्ति, एक व्यक्तिगत चीज है, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म को मानने की स्वतंत्रता होगी, धार्मिक स्वतंत्रता हर व्यक्ति को मिलना चाहिए। तभी तो क्या होगा, धर्म और राज्य का अलगाव होगा। अगर कोई व्यवस्था, कोई धर्म सभी के लिए आप कह दो कि नहीं आपको मानना ही होगा, तो फिर क्या हुआ, ये तो राजकीय धर्म हो जाएगा। और जब राजकीय धर्म हो जाएगा तो व्यक्ति के पास खुद की धार्मिक स्वतंत्रता नहीं होगी। इस धार्मिक स्वतंत्रता में निहित है धर्म को ना मानने की स्वतंत्रता। इस धार्मिक स्वतंत्रता में ही निहित है धर्म को ना मानने की स्वतंत्रता। तो यहां पर पहला यह होगा कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। दूसरा इसका जो लक्षण है वह है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म को मानने और उसके अनुसार आचरण करने का अधिकार होगा।
इसका मतलब यह है कि राज्य क्या करेगा, राज्य धर्म के मामले में, राज्य धर्म को क्या करेगा, व्यक्तिगत, व्यक्तिगत मुद्दा मानेगा या व्यक्तिगत यह मामला मानेगा, ठीक है। और राज्य, राज्य तभी हस्तक्षेप करेगा, राज्य तभी हस्तक्षेप करेगा जब किसी के धार्मिक आचरण से, जब किसी के धार्मिक आचरण से, किसी के धार्मिक आचरण से किसी के अधिकार का उल्लंघन हो, किसी के अधिकार का उल्लंघन हो, किसी के अधिकार का उल्लंघन हो। इसका मतलब क्या है, जैसे आपका धर्म है, आप ये चाहते हो कि आप क्या करो, आप माला, आप जो है कि गले में क्या करो, कंकाल पहनकर घूमो। यह मान लेते हैं कि आपको लगता है कि ये अब आपके धर्म का आचरण है, लेकिन आप कंकाल पहनकर घूम रहे हो तो बच्चों में क्या होगा, डर बैठ जाएगा। अर्थात आपके धार्मिक व्यवहार से लोगों में अगर डर बैठ रहा है तभी राज्य हस्तक्षेप करेगा, अदरवाइज राज्य हस्तक्षेप नहीं करेगा। अर्थात आप घर में बैठे हुए हो, आप कंकाल के साथ बैठे हुए हो, या फिर आप पूजा पद्धति कुछ भी कर रहे हो, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको धार्मिक स्वतंत्रता मिली है कि आप क्या करेंगे, अपने धर्म को मान सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति को, जैसे आपको आजादी मिली है, तो जैसे आप बड़े शहरों में जाओगे तो आपको पता चलेगा, या हॉस्टल में आप लोग रहे होंगे तो आपने देखा होगा एक ही रूम में, है ना, जो रूममेट होते हैं वो क्या करते हैं, वह किसी अलग धर्म को मान रहे हैं और बगल वाला जो उनके साथ में रहने वाला है वो अलग धर्म को मान रहा है। कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब आएगी जब आपका आचरण ऐसा हो जो दूसरे के अधिकार को छीने। जैसे कि हमारे यहाँ पर भी तो धार्मिक स्वतंत्रता है, लेकिन उस पर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगे हैं कि आप लोक व्यवस्था को सा-, आ, क्या करेंगे, आप नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, आप शांति व्यवस्था को भंग नहीं करेंगे। तो यहाँ पर भी इसी चीज पर सहमति बनी। तो दो चीजें हो गई जिस पर सेकुलर का आधार विकसित हुआ। तीसरा चीज और है, तीसरा पॉइंट और है कि धर्म के आधार पर, तीसरा धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर राज्य विभेद नहीं करेगा, राज्य विभेद नहीं करेगा। धर्म के आधार पर राज्य किसी के साथ, किसी के साथ विभेद नहीं करेगा। अच्छा, जो पंच निष्पक्ष की जो ये अवधारणा बता रहा हूं, ये कौन सी अवधारणा है? ये पश्चिमी अवधारणा है, ध्यान दीजिएगा, ये अभी पश्चिमी अवधारणा है। हम भारतीय अवधारणा को अभी हमें समझना है, अभी हम भारतीय अवधारणा को भी मैं बताऊंगा।
ठीक है, तो तीसरी पॉइंट जिस पर सहमति बनी वो है कि धर्म के आधार पर राज्य किसी के साथ विभेद नहीं करेगा। मान लो यह एक राज्य है और यहां पर जो है कि दस हजार लोग रहते हैं। दस हजार लोगों में से पांच हजार लोग एक धर्म को मानते हैं और बाकी पांच हजार लोगों में से कई धर्म को मानने वाले हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो धर्म को नहीं मानते। तो यहां पर राज्य के लिए आदेश क्या दिया जा रहा है कि राज्य ऐसा नहीं करेगा कि वह कहे किसी धर्म विशेष को कहे, उसको प्रमोट करे और बाकी लोगों को कहे कि नहीं आपके धार्मिक अधिकार कोई अधिकार ही नहीं है, हम पैसा दे रहे हैं, हम कोई सुविधा दे रहे हैं, इस धर्म विशेष के लोगों को देंगे और धर्म विशेष के लोगों को नहीं देंगे। ऐसा नहीं हो सकता। अर्थात राज्य के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शंस है कि वो धर्म के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी नागरिक के साथ विभेद नहीं करेगा। तो ये कहां से आया है? ये जो अवधारणा है तीनों वन टू थ्री कहां से आई है? यह सेक्युलर की जो पश्चिमी अवधारणा है वहां से निकल कर आई है। अब बताइए, क्या यहां तक हम समझ पाए? क्या यहां तक चीजों को हम समझ पाए? प्लीज बताइए, प्लीज एक बार बता दीजिए। चले, अच्छा समझ में आ गया तो बच्चों लाइक और शेयर कौन करेगा? अगर आप समझ पा रहे हो तो लाइक और शेयर कौन करेगा? हम्म, कौन करेगा लाइक और शेयर? कर दो।
ठीक, ये देखिए, तो यहां पर हमने क्या समझ लिया, यहां पर यह समझ लिया कि राज्य अगर अपने आप को सेकुलर स्टेट घोषित करना चाहता है तो उसको क्या करना होगा, उसको तीन काम करने होंगे, एक, दो और एक तीन। पहला ये होगा, उस राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, अर्थात धर्म नहीं मतलब कोई राजकीय धर्म नहीं, कोई राजकीय धर्म नहीं। दूसरा यह करना होगा कि सभी को धार्मिक स्वतंत्रता देनी होगी, सभी को धार्मिक स्वतंत्रता देनी होगी। तीसरा काम क्या करना होगा, वह यह है कि राज्य धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर विभेद नहीं करेगा, राज्य धर्म के आधार पर विभेद नहीं करेगा। प्रश्न आएगा कि आखिर सर ये बात तो हम समझ गए कि पहले क्या था, चर्च का प्रभाव था, और पहले क्या था, चर्च का प्रभाव था, और जो चर्च का प्रभाव था वह राज्यों को क्या कर रहा था, वह राज्यों को धर्मतंत्र के हिसाब से चला रहा था। राज्यों को क्या कर रहा था, वह धर्मतंत्र जिसको बोलते हैं थियोक्रेसी, उससे चला रहा था। थियोक्रेसी, थियोक्रेसी का मतलब है, धर्मतंत्र का मतलब है कि यहां पर क्या होगा, जो व्यक्तिगत जीवन, ध्यान दीजिएगा, व्यक्तिगत जीवन और सार्वजनिक जीवन, सार्वजनिक जीवन और सार्वजनिक जीवन को बोलते हैं शासन व्यवस्था, शासन व्यवस्था। तो यहां पर क्या हो रहा था, राज्य क्या कर रहा, चर्च पहले क्या कर रहा था, वह राज्यों को अपने हिसाब से चला रहा था। इस व्यवस्था को बोला जाता है थियोक्रेसी, अर्थात धर्मतंत्र। और धर्मतंत्र जहां पर होगा वहां पर व्यक्तिगत जीवन और सार्वजनिक जीवन दोनों ही क्या चलेंगे, ध्यान दीजिएगा, दोनों ही, दोनों किससे होंगे, धर्म से संचालित होंगे, धर्म से संचालित होंगे। इसका मतलब यह है कि यहां पर न्याय व्यवस्था कैसी होगी, यहां पर पढ़ाई लिखाई कैसी होगी, यहां पर मेडिकल सुविधाएं कैसे होंगी, राज्य को क्या अधिकार होगा क्या नहीं होगा, किस तरह की अर्थव्यवस्था होगी, ये सभी जो कि सार्वजनिक जीवन का भाग है ये धर्म डिसाइड करेगा। लोग किस प्रकार का वस्त्र पहनेंगे, किस तरह का नहीं पहनेंगे, ये सब क्या होगा, व्यक्तिगत जीवन कैसा होगा, ये भी क्या करेगा, धर्म डिसाइड करेगा। जैसे कि इस समय आपने देखा ईरान में क्या हो रहा है, आंदोलन हो रहा है, वहां पर संघर्ष इसी चीज को है। लोग कह रहे हैं कि धर्म उनका व्यक्तिगत जीवन है, राज्य उसके आधार पर टॉर्चर ना करे। जैसे कि एक महिला की मृत्यु हो गई ईरान में, जो क्या हुआ, जब विवाद बढ़ा तो वहां पर उस पुलिस तंत्र को समाप्त कर दिया गया है जो लोगों के व्यक्तिगत जीवन में हस्तक्षेप कर रहा था। तो जहां पर भी क्या होता है, धर्म तंत्र होता है वहां पर चाहे कोई शासक हो या फिर जनता हो, सभी को क्या करना होता है, सभी का जो जीवन है, सभी का जो निर्णय है, उस सब में क्या होगा, आपको धर्म का प्रभाव देखने को मिलेगा। तो राज्य क्या कर रहा था, धर्म तंत्र को बढ़ावा दे रहा था, और इस धर्म तंत्र ने लोगों के व्यक्तिगत जीवन में कई तरह की कठिनाइयां उत्पन्न कर दी थी, और सार्वजनिक जीवन में अर्थात जो शासन व्यवस्था चल रहा था उसमें धर्म का प्रभाव इतना ज्यादा हो गया था कि लोग क्या कर रहे थे, अब उसको अलग नजरिए से देखने लगे थे। उनको लगने लगा कि जो धर्म लोगों तक सीमित होना चाहिए, उसके आधार पर जो शासन व्यवस्था चलाया जा रहा है वह उनके लिए ठीक नहीं है। ठीक है, तो यहां पर अब इसके अगेंस्ट में, इस धर्म तंत्र के अगेंस्ट में एक और विचारधारा वह बढ़ने लगी, और वह था अनिश्वरवाद। वह था अनिश्वरवाद, अनिश्वरवाद। अभी देखिए इन दोनों के बीच में सेकुलर कहां आएगा मैं अभी आपको बताऊंगा। अनिश्वरवाद, और अनिश्वरवाद को इंग्लिश में बोलते हैं एथिज्म। अनिश्वरवाद अर्थात कुछ लोगों ने कहा कि हम ईश्वर को नहीं मानेंगे, उन्होंने कहा हम ईश्वर को नहीं मानेंगे, अर्थात इन्होंने कहा कि हम ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करते, ईश्वर के अस्तित्व के अस्तित्व को हम स्वीकार नहीं करते। अब देखिए, अब यहां पर बहुत बड़ी दिक्कत हो गई कि आखिर यहां पर एक तरफ धर्मतंत्र है जहां पर व्यक्ति का जीवन, उठना बैठना सब कुछ धर्म के अनुसार हो रहा है, और एक जगह हम धर्म के अस्तित्व को ही, ईश्वर के अस्तित्व को ही स्वीकार नहीं कर रहे। तो दोनों ही व्यवस्था क्या थी, एक पीक थी, एक क्ला जो है कि एक अपना ये समझ लीजिए सर्वोच्च बिंदु था इनका। इसके बीच से, इन दोनों के बीच से, अर्थात धर्मतंत्र और यह अनिश्वरवाद के बीच में कहां पर, यहां पर आया कौन सा आपका सेक्युलर अर्थात पंथ निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष ने क्या किया, दरअसल दोनों में सामंजस्य स्थापित कर दिया। और कैसे सामंजस्य स्थापित किया, देखिए पंथ निरपेक्ष अर्थात सेक्युलर ने इसने क्या कहा था, उस चीज को फिर से अब ध्यान से देखिए। देखो अब मैं जो बता रहा हूं और आप उसको और अच्छे से समझ पाओ। पंथ निरपेक्ष ने क्या कहा कि ठीक है, सबका, सबके पास क्या होगा, धार्मिक स्वतंत्रता होगी। बात कहा कि नहीं, सबकी क्या होगी, धार्मिक स्वतंत्रता। देखो धार्मिक स्वतंत्रता सबकी होगी, तो इसमें धार्मिक स्वतंत्रता में क्या है, धर्म को मानना, धर्म को मानने की स्वतंत्रता या न मानने की स्वतंत्रता, दोनों इसमें शामिल हो गए। दोनों इसमें क्या हो गया, शामिल हो गया। दूसरा, यहां पर एक तरफ क्या किया जा रहा था, धर्मतंत्र में यह कहा जा रहा था कि जो व्यक्तिगत जीवन है और जो सार्वजनिक जीवन है हर जगह धर्म रहेगा। इसने क्या कहा कि नहीं, कि जो धर्म है, जो धर्म है वह व्यक्तिगत जीवन का भाग होगा, व्यक्तिगत जीवन का भाग होगा, लेकिन जो सार्वजनिक व्यवस्था होगी उस सार्वजनिक व्यवस्था को क्या किया जाएगा, सार्वजनिक व्यवस्था को धर्म से क्या किया जाएगा, अलग रखा जाएगा। और प्रश्न आएगा कि आखिर सार्वजनिक व्यवस्था को धर्म से अलग क्यों रखा जाएगा? क्योंकि इस राज्य में कुछ ऐसे भी तो लोग हैं जो ईश्वर को नहीं मानते, जो किसको, अनिश्वरवाद में समर्थ का समर्थन करते हैं, जो ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करते, या फिर जो उसी रूप में, चूंकि सभी का जो धार्मिक जुड़ाव है धर्म के साथ, ईश्वर के साथ जो लगाव है वह एक जैसा नहीं होता। तो कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो धर्म को बस इतना ही मानेंगे कि ठीक है हम कभी चर्च चले जाएं, कभी मंदिर चले जाएं, बाकी हमें ज्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो इसलिए कहा गया कि जब राज्य अलग होगा, धर्म अलग होगा, तभी ये व्यवस्था चल पाएगी। ठीक है। और तीसरा यहां पर कहा गया कि राज्य क्या करेगा, जब धर्म के आधार पर विभेद नहीं करेगा तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर हमने धर्म को भी रख लिया कि भैया ठीक है सब लोग अपना अपना धर्म मानो, लेकिन राज्य को राज्य बना क्यों है, ताकि शांति व्यवस्था सार्वजनिक जीवन को सुचारू रूप से चला सके। राज्य का अस्तित्व ही कैसे आया कि भैया पहले क्या थे, लोग अलग अलग रहते थे, फिर कबीले बने, फिर बड़े कबीले बने, और फिर ये सहमति बनाई गई कि कौन क्या कर सकता है क्या नहीं। तो कौन क्या कर सकता है क्या नहीं, ये व्यक्तिगत जीवन में डिसाइड नहीं हुआ बल्कि सार्वजनिक में, कि मतलब हम किसी के सामान को चोरी नहीं करेंगे, हम किसी को मारेंगे पीटे नहीं, ये सार्वजनिक व्यवस्था है। व्यक्तिगत जीवन में आप क्या खाते हो, क्या पीते हो, कैसे रहते हो, ये आपका व्यक्तिगत मामला है। तो दरअसल पंथ निरपेक्ष ने क्या किया, एथिज्म और थियोक्रेसी के बीच में एक सामंजस्य स्थापित करने का, दोनों को एक साथ लेकर चलने का प्रयास किया। इसीलिए जो सेकुलरिज्म का कॉन्सेप्ट है वह ज्यादा जो है कि व्यवहारिक नजर आया और अधिकांश देशों ने पंथ निरपेक्ष के इसी कॉन्सेप्ट को अपनाया। तो क्या पंथ निरपेक्ष को हम समझ पाए, एक बार बता दीजिए प्लीज, एक बार बता दीजिए, समझ पाए हम लोग?
अब देखिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तो जो पंथ निरपेक्ष का, पंथ निरपेक्ष अर्थात अभी हम पंथ निरपेक्ष नहीं, इसको मैं मिटाई देता हूं, ठीक है, मिटाई देता हूं। तो जो हमने सेकुलर शब्द समझा, इस सेकुलर शब्द में क्या है, यह राज्य को क्या करता है, आदेश देता है। यह राज्य को क्या करता है, आदेश देता है। और राज्य को क्या आदेश देता है कि राज्य क्या करेगा, अपने को धर्म से अलग रखेगा। यह धर्म से क्या करेगा, अपने आप को अलग रखेगा। और धर्म से अलग की बात कहां पर करता है, सार्वजनिक जीवन में। कहां पर, सार्वजनिक जीवन में। अब यहां पर भी एक बहुत बड़ी बात आ जाती है कि आखिर सार्वजनिक जीवन को हम कैसे डिफाइन करें। देखो सार्वजनिक जीवन में पहले ये राज्य आदेश किसको किया जा रहा है, सेकुलर जो स्टेट है वह राज्य को आदेश देता है। राज्य का मतलब क्या है यहां पर कि कहीं पर अगर राष्ट्रपति पद है तो राष्ट्रपति, कहीं पर पीएम है तो पीएम, कहीं के सीएम है तो सीएम, या जो भी आप नौकरशाही देखते हो जिसमें आप जाना चाहते हो, इस सब क्या है, राज्य के भाग हैं। अर्थात जो सरकार के अंग हैं, जो सरकार के अंग हैं, चाहे पद कोई भी हो, वह सब क्या होते हैं, राज्य में शामिल हो जाते हैं, राज्य में शामिल हो जाते हैं। अब इसमें कहा गया है कि सार्वजनिक जीवन में आप क्या करेंगे, धर्म का पालन नहीं करेंगे। अब बताइए, आप मुझे एक चीज बताइए, यहां पर अगर हम अपने देश के स्तर पर देखें तो हमारे यहां पर प्रधानमंत्री हैं, हमारे यहां पर राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री हैं, हमारे यहां पर आईएएस हैं, हमारे यहां पर आईपीएस हैं, और छोटे स्तर पर लेकर यहां पर क्या देखेंगे, एसआई तक की पोस्ट आप देखेंगे। इस सब क्या हो गए, यह राज्य के भाग हो गए। अब इनको क्या आदेश है, इनको यह आदेश है कि भैया जो भी नीतियां बनाओगे या जो नीतियां लागू करोगे उसमें धर्म नहीं आना चाहिए, उसमें धर्म के आधार पर आचरण नहीं होगा, उसमें धर्म के आधार पर आचरण नहीं किया जा सकता। यह बात यहां पर की गई है। इसका मतलब यह है कि प्रधानमंत्री व्यक्तिगत जीवन में क्या कर सकते हैं, वह हिमालय जा सकते हैं, है ना, वह केदारनाथ जा सकते हैं, ठीक है, वह जो है कि किसी भी आश्रम, किसी भी मठ में जा सकते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए वह कोई ऐसी नीति नहीं बनाएंगे चूंकि जो कि क्या हो, जो सभी पर लागू हो। वह अपने लिए वह माला लेकर चल सकते हैं, वह माला लेकर चल सकते हैं, वह किसी खास प्रकार का वस्त्र पहन सकते हैं, यह उनका व्यक्तिगत जीवन है। लेकिन वह चूंकि प्रधानमंत्री भी हैं तो प्रधानमंत्री हैं तो वह कोई ऐसी नीति नहीं बनाएंगे जहां पर वो ये कहें कि मैं जो धर्म मानता हूं सभी को ये धर्म मानना चाहिए, जो मैं वस्त्र पहनता हूं सभी को ये वस्त्र पहनना चाहिए, मैं जिस मंदिर या आश्रम में जाता हूं सबको वहां जाना चाहिए, ये प्रधानमंत्री नहीं कह सकते। ठीक इसी तरह से सीएम भी क्या है, एक व्यक्ति। अब देखिए ये इनका यहां पर जाना, ये सब क्या है, इनके व्यक्तिगत जीवन का भाग है, यह इनका व्यक्तिगत जीवन है। सार्वजनिक जीवन कौन सा है, ये पद। तो दरअसल यहां पर राज्य को आदेश जो दिया गया है वो पद को दिया गया है कि इस पद पर रहते हुए आप कोई धर्म के आधार पर आचरण नहीं करेंगे। समझ पा रहे हैं? तो अगर इस पद पर हैं तो इस पद पर रहते हुए वह कोई भी ऐसी नीति, कोई भी ऐसी पॉलिसी या कोई भी ऐसा एक्ट नहीं करेंगे जो धर्म के प्रभाव में हो। ठीक इसी तरह से देखिए योगी आदित्यनाथ जी, योगी आदित्यनाथ जी क्या है, मुख्यमंत्री हैं। अब ये मुख्यमंत्री हैं, इनका पोशाक अलग है और ये मठ के भी, मठ से भी जुड़े रहे हैं। इनका एक अपना धार्मिक प्रभाव है, एक एक धर्म की ओर इनका रुझान है, व्यक्तिगत तौर पर धर्म विशेष से जुड़े हुए हैं। अब यह इतना होने के बावजूद यह यह नहीं कह सकते कि जो मेरा धर्म है वही धर्म सब लोग माने, या जो मेरे धर्म का वस्त्र है, व्यवहार है, उसी प्रकार का सब लोग व्यवहार करें। अर्थात यहां पर जो आजादी है, इनको व्यक्तिगत तौर पर ये किसी भी प्रकार के कपड़े पहन सकते हैं। इनकी जगह कोई दूसरे अगर जो है कि सीएम आ जाएं जो किसी अलग धर्म से होंगे तो अपनी वह टोपी पहनेंगे, अपनी पोशाक पहनेंगे, अपनी वेशभूषा धारित करेंगे, लेकिन सार्वजनिक नीति को धर्म के हिसाब से नहीं चलाएंगे, ना तो योगी आदित्यनाथ जी और ना कोई दूसरे सीएम। क्या इस चीज को समझ पाए आप लोग? क्या हम लोग इस चीज को समझ पाए? इसका मतलब यह है कि जो धर्म है, धर्म को आपको क्या करना होगा, दो तरह से देखना होगा। एक तो है व्यक्तिगत जीवन के संदर्भ में और दूसरा है सार्वजनिक जीवन के संदर्भ में। सार्वजनिक जीवन के संदर्भ में तो व्यक्तिगत धर्म, व्यक्तिगत जीवन में धर्म क्या है, हर व्यक्ति को स्वतंत्रता है, और यह स्वतंत्रता किसको मिली है, यह सरकार के अंग में जो व्यक्ति हैं, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सबको मिली है, क्योंकि धर्म व्यक्तिगत चीज है। तो कोई व्यक्ति अगर किसी पद पर पहुंच जाता है तो ऐसा नहीं होगा कि वह अपनी धार्मिक स्वतंत्रता खो देता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन हां, सार्वजनिक जीवन में वह इस तरह का व्यवहार नहीं करेगा। क्लियर है यहां तक समझ पाए कि नहीं? यहां तक समझ पाए कि नहीं? यहां तक समझ पाए कि नहीं?
प्लीज बताइए, समझ पाए कि नहीं? ठीक है, चलो तो ये जो सेक्युलर का कॉन्सेप्ट आया ये कहां से आया? पश्चिम से आया। अब थोड़ा सा हम भारत में देखें, भारत में देखें, और भारत में अगर हम देखें तो यहां पर जो ये सेक्युलर शब्द है, ये सेक्युलर शब्द क्या है? यह धर्म से, धर्म से अलगाव की बात करता है, धर्म से अलगाव की बात करता है। अच्छा, धर्म का मतलब क्या है? अगर आप देखें तो धर्म का क्या अर्थ है, धर्म की इंग्लिश क्या होती है? यह रिलीजन, यह रिलीजन से अलगाव की बात करता है, राइट। यह रिलीजन से अलगाव की बात करता है, ठीक है। और जो रिलीजन शब्द है ये कहां से आया हुआ है? यह एक लैटिन शब्द से आया है जिसका नाम है, एक लैटिन वर्ड, लैटिन शब्द आई रेलिगेयर, यहां से आया है। और रेलिगेयर का अर्थ क्या होता है? टू कनेक्ट, टू कनेक्ट अर्थात जोड़ना। अब देखिए मैं यहां पर अर्थ बता दूंगा तो अपने आप पता चल जाएगा कि जो वेस्टर्न सेक्युलर है और इंडिया का जो पंथ निरपेक्ष है उसमें दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। तो रेलिगेयर का अर्थ होता है टू कनेक्ट। इसी रेलिगेयर से शब्द निकला है, बना हुआ है अंग्रेजी का, वह है रिलीजन। तो रिलीजन का भी अर्थ क्या हुआ? टू कनेक्ट। प्रश्न आएगा किसको कौन कनेक्ट कर रहा है? टू कनेक्ट का मतलब यहां पर है कि व्यक्ति को ईश्वर से जोड़ना, व्यक्ति को ईश्वर से जोड़ना, अर्थात एक इंडिविजुअल को, एक इंडिविजुअल को गॉड से क्या करना, कनेक्ट करना। या दूसरे शब्दों में कनेक्ट करने का मतलब क्या है? इस लोक को, इस लोक के लोक को किससे? पारलौकिक दुनिया से जोड़ना, पारलौकिक दुनिया से जोड़ना। अर्थात एक ऐसा आचरण जिसमें एक व्यक्ति खुद को गॉड से जोड़ रहा है, वह क्या है? रिलीजन है। अगर कोई व्यक्ति इस दुनिया के साथ साथ ऊपर की दुनिया का इंतजाम कर रहा है, वह क्या है? वह रिलीजन है, ठीक है। यहां पर अब देखिए, इस यहां पर हमें क्या पता चला कि जो सेक्युलर है वह दरअसल इस रिलीजन के रिलीजन से अलगाव की बात करता है। सेक्युलर जो है वह जिसको हम धर्म कह देते हैं, रिलीजन जिसको हम धर्म कह देते हैं, दरअसल ये धर्म नहीं है, यह रिलीजन से अलगाव की बात करता है। अब मैं अभी आपको बताऊंगा कि आखिर मैं इन शब्दों में अर्थ क्यों कर रहा हूं। अब देखिए, जो धर्म है, भारत में अगर हम कहें धर्म, तो धर्म का मतलब क्या होता है? धर्म जो है वो ध्री धातु से बना है। ध्री धातु में धर्म जो है वो संस्कृत के ध्री धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है ग्रहण करना, ग्रहण करना।
ग्रहण करना, जिसका अर्थ होता है ग्रहण करना या धारण करना, या धारण करना। इसका मतलब क्या है कि जो धारण करने योग्य है, जो धारण करने योग्य है, जो अपनाने योग्य है, जो अपनाने योग्य है, वह क्या है? धर्म है। वह क्या है? धर्म। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक विद्यार्थी हैं, आप एक विद्यार्थी हैं तो आपके लिए जरूरी है कि आप विद्यार्थी जैसा आचरण करें, आप विद्यार्थी जैसे गुणों को क्या करें? धारण करें। तो ये क्या हो गया? आपका विद्यार्थी धर्म हो गया। अगर मैं एक शिक्षक हूं तो मेरा धर्म क्या कहता है, मुझे क्या धारित करना चाहिए कि मैं आपको जो भी पढ़ाऊं वह अच्छे से पढ़ाऊं। अगर मैं अच्छे से पढ़ाने का प्रयास करता हूं तो ये मेरा क्या होगा? शिक्षक धर्म होगा। अर्थात धर्म का अर्थ है धारण करना, जिसको हर व्यक्ति को धारण करना चाहिए। धारण करना, धर्म का मतलब यहां पर कर्तव्य से। जैसे आपका विद्यार्थी होने के नाते कुछ कर्तव्य है, मेरा शिक्षक होने के नाते कुछ कर्तव्य है। जब आप अधिकारी होंगे तो आपसे क्या उम्मीद की जाएगी कि आप क्या धारण करेंगे? आप संविधान के मूल्यों को धारण करेंगे, और जब संविधान के मूल्यों को धारण करके आप समाज के लिए काम करेंगे, संविधान के अनुसार कार्य करेंगे, तो आप क्या हो गए? आप अच्छे अधिकारी हो गए। ठीक इसी तरह से अगर कोई राजा है तो राजा क्या कर रहा है? अगर शासन व्यवस्था को अच्छे से चला रहा है, लोक हितैषी तरीके से चला रहा है, तो वह क्या कर रहा है? वह धारण कर रहा है। क्या धारण कर रहा है? अपने कर्तव्यों को। वह क्या कर रहा है? कर्तव्य। विद्यार्थी होने के लिए आपका कर्तव्य अच्छे से पढ़ाई करो, शिक्षक का कर्तव्य अच्छे से पढ़ाए, अधिकारी का कर्तव्य है वह अपने जो भी उनकी जिम्मेदारियां हैं उनका अच्छे से निर्वहन करें, उसको वह धारित करें। राजा क्या करे? वह अपने राज्य में नियम के अनुसार शासन व्यवस्था चलाए। ठीक इसी तरह से क्या है, प्रधानमंत्री हैं, तो इनका धर्म क्या होता है कि ये संविधान के अनुसार क्या करें, व्यवस्था चलाएं। तो हम कहेंगे कि जो प्रधानमंत्री हैं वह अपने राजधर्म का पालन कर रहे हैं। कोई मुख्यमंत्री अगर राजधर्म का पालन करने का मतलब क्या है कि वह राज्य की जिम्मेदारियों को संविधान के अनुसार चला रहे हैं। अर्थात यहां पर जो धर्म है, ध्यान दीजिएगा, ये रिलीजियन नहीं है। जबकि यहां पर जो सेकुलर शब्द है वो किसके अगेंस्ट में है? वो रिलीजियन के अगेंस्ट में है। हमारा जो धर्म है ये धर्म रिलीजियन से क्या है, अलग है। दरअसल रिलीजियन के लिए हमारे यहां पर जो शब्द है वह है पंथ, वह है पंथ।
इसीलिए हमने रिलीजन के अगेंस्ट में जो रिलीजन के जगह पर जो शब्द यूज किया है वह पंथ। पंथ का मतलब होता है कि आचरण करना, किसी धर्म विशेष के अनुसार पे आचरण करना। जैसे ईसाई में कैथोलिक है, प्रोटेस्टेंट है, ये पंथ है, है ना। हमारे यहाँ पर हिंदू है, मुस्लिम है, ये क्या है, पंथ है। तो हमें क्या करना है, पंथ निरपेक्ष होना है, ना कि हमें धर्म निरपेक्ष होना है। अरे भैया, अगर यहां पर प्रधानमंत्री धर्म निरपेक्ष हो जाएंगे तो क्या करेंगे, वह अपने प्रधानमंत्री के कार्यों का निर्वहन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री का राजधर्म क्या होता है, संविधान के अनुसार आ, कानून को चलाना, संविधान के अनुसार देश को चलाना। मुख्यमंत्री का राजधर्म क्या है, धर्म क्या है उनका, वह जिस पद पर है उस पद की गरिमा के अनुसार शासन करना, संविधान के मूल्यों के अनुसार शासन करना। अगर आप अधिकारी हैं तो आपका धर्म क्या है, संविधान और नियमों के अनुसार शासन। तो धर्म तो क्या है, वह तो आपके जीवन का धर्म क्या है, कर्तव्य है। अगर भैया कोई कर्तव्य छोड़ देगा, वह उसका जो कार्य है वह कर देगा, तो फिर तो क्या होगा, कुछ हो ही नहीं पाएगा। मैं शिक्षक हूं, मैं पढ़ाना छोड़ दूं तो मैंने शिक्षक धर्म को क्या कर दिया, त्याग दिया, काम नहीं चलेगा। आप विद्यार्थी हैं, आपका आपका कर्तव्य है अच्छे से पढ़ना, आप नहीं करोगे तो क्या होगा, दिक्कत होगी। इसलिए हम धर्म को नहीं छोड़ते। धर्म यहां पर कर्तव्य है, धर्म यहां पर पूजा पाठ की पद्धति नहीं है। पूजा पाठ की पद्धति को हमारे यहां पर कहा गया है पंथ, और पूजा पाठ की पद्धति को से ही राज्य को अलग रखने के लिए जो विचार आया था वह सेकुलर। तो जो सेकुलर शब्द है वह दरअसल पूजा पाठ की पद्धति के अगेंस्ट में है। तो हमने क्या अपनाया है, हमने अपनाया है पंथ निरपेक्ष। इसीलिए 1976 में जब हमने शब्द जोड़ा संविधान में, सेकुलर वर्ड जोड़ा जो कि पहले नहीं था, तो हमने इंग्लिश में तो सेकुलर लिख दिया, लेकिन हमने हिंदी में क्या किया, पंथ निरपेक्ष किया। और पंथ निरपेक्ष का मतलब यहां पर रिलीजन से अलगाव से हो जाता है। पंथ का अर्थ यहां पर रिलीजन के अलगाव से हो जाता है। अब बताओ, क्या आप समझ पाए आप लोग, क्या हम लोग समझ पाए यहां पर? तो अगर आपसे कोई पूछे कि हमने पंथ निरपेक्ष शब्द क्यों यूज किया है, तो आप बताइएगा भैया कि पंथ निरपेक्ष जो शब्द है वही दरअसल क्या है, सेकुलर के हिसाब से फिट बैठता है, क्योंकि पंथ का मतलब है रिलीजन से अलग होना। तो हमारे यहां पर जो धर्म है वह धर्म रिलीजन नहीं है, धर्म का मतलब है कर्तव्य होना। तो कर्तव्य अगर हम छोड़ देंगे तो हम करेंगे ही क्या।
तो हमें भी क्या छोड़ना है, रिलीजन को छोड़ना है। तो रिलीजन के लिए जो हमारे पास हिंदी में शब्द है वह है पंथ, ना कि धर्म। धर्म तो हर व्यक्ति का है, वो किसी भी धर्म का हो, भले ही कोई व्यक्ति ईश्वर को माने या ना माने, वो भी क्या है, वो उसके पास भी धर्म है। क्योंकि वो जो व्यक्ति है वह क्या होगा, या तो क्या हुआ स्टूडेंट होगा तो उसका अपना धर्म है कि अच्छे से पढ़ाई करे अच्छे से, या वो बिजनेसमैन होगा तो बिजनेसमैन जो होगा उसका भी अपना एक धर्म है कि अच्छे से बिजनेस करे। जो व्यक्ति जो भी है वह अपने धर्म को लेकर, क्योंकि धर्म का अर्थ क्या है, धारित करना। धर्म क्या है, कर्तव्य को डिनोट करता है। धर्म का मतलब जो व्यक्ति अपने जन्म से लेकर अंत तक धारित किए रहता है और जो उसको धारित करना चाहिए। इसीलिए हमारा जो सेक्युलर सिस्टम है वह धर्म से हमको अलग नहीं करता, बल्कि पंथ से अलग करता है। और दरअसल यही ठीक भी है, क्योंकि पंथ में ही पूजा पाठ और पद्धतियां आती हैं। धर्म तो वो उसका भी है जिसका कोई धर्म नहीं है। समझ पाए? तो हम लोगों ने पंथ निरपेक्ष, दरअसल जब हम लोग इस शब्द को डाल रहे थे तभी इस बात पर डिबेट हुई कि आखिर हम वहां पर जो है कि धर्म निरपेक्ष क्यों नहीं लिख रहे हैं। तो धर्म निरपेक्ष अगर हम लिख देते तो इसका मतलब हम अपने प्रधानमंत्री, अपने मुख्यमंत्री, अपने अधिकारियों को कह रहे हैं कि आप धारण मत करो। क्या धारण मत करो? अपने कर्तव्यों को धारित मत करो। अरे भैया, कर्तव्य धारित नहीं करेगा तो शासन व्यवस्था कैसे चलाएगा? चूंकि कर्तव्य करने के लिए आपके पास एक मोटिवेशन हो, आप कर्तव्य छोड़ दोगे, अपनी जिम्मेदारियां छोड़ दोगे। इसका धर्म छोड़ने का मतलब क्या है? अपने कर्तव्य को छोड़ दो। विद्यार्थी अपना कर्तव्य छोड़ दे, शिक्षक अपना कर्तव्य छोड़ दे, अधिकारी कर्तव्य छोड़ दे, जनता अपना कर्तव्य छोड़ दे। तो अगर छोड़ दोगे तो फिर तो क्या हो जाएगी, अराजकता उत्पन्न होगी। छोड़ना क्या है हमें? रिलीजन को, अर्थात जो हमारी धार्मिक मान्यताएं कि हम पूजा पाठ कैसे करेंगे, हम तिलक लगाएंगे, टोपी लगाएंगे, हम जो है कि वस्त्र जो है कि किस प्रकार का वस्त्र पहनेंगे, हम किस तरह से पूजा पद्धति, तो ये जो शब्द है, जो ये सभी चीजें हैं, ये किससे जुड़ी हुई हैं? पंथ से जुड़ी हैं। तो हम पंथ से अलगाव रखते हैं। पंथ से अलगाव का मतलब यह है कि हम राज्य, भारत ये नहीं कहेगा कि भारत के कोई धर्म विशेष को प्रोत्साहन दे। भारत ये नहीं कहेगा कि हम मंदिर बनवाएंगे, मस्जिद नहीं बनवाएंगे। भारत ये नहीं कहेगा कि हम इस तरह की व्यवस्था चलाएंगे, अर्थात धर्म विशेष को प्रमोट नहीं करेगा, किसी के धर्म के आधार पर किसी को वह रोकेगा नहीं। भारत भी क्या करेगा, पंथ से तटस्थता अपनाएगा। हम सभी पंथों को समान नजरिए से देखेंगे, अर्थात हमारे लिए हिंदू मुस्लिम जितने भी धर्म हैं, और यहां पर धर्म का मतलब पंथ है, उन पंथ को सबको हम एक नजरिए से देखेंगे। सबसे कहेंगे आपका अपना जीवन है, आप अपना धर्म आप खुद जानते हो, हमें धर्म से कोई मतलब नहीं है।
धर्म तो सभी के लिए है और धर्म का अर्थ क्या है, धारण करने हो। तो हमें धर्म से कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत जो होती है वह पंथ से होती, इसीलिए हमने अपने आप को पंथ निरपेक्ष घोषित किया है। तो जो सेकुलर का हिंदी वर्ड है पंथ निरपेक्ष, वह दरअसल इंग्लिश के सेकुलर वर्ड के निकट है, इसीलिए हम लोगों ने पंथ निरपेक्षता अपनाया है, ना कि धर्म निरपेक्षता। हाँ, ये दूसरी बात है, किताबों में भी क्या है, धर्म निरपेक्ष लिख दिया जाता है, लेकिन अच्छा होगा कि हम वहां पर पंथ निरपेक्ष लिखें, क्योंकि धर्म तो हर व्यक्ति का है। जो धर्म को नहीं मानता है उसका भी तो क्या है, धर्म है कि वह अपना उसको कर्तव्य मान रहा है, वो कर्तव्य मान रहा है कि मैं ईश्वर को नहीं मानूंगा। उसने क्या किया है, वह उसका कर्तव्य है, वह उसी चीज को बार बार ग्रहण कर रहा है, उसने धारण किया है कि मैं ईश्वर को नहीं मानूंगा, उसका भी अपना क्या है, वह धर्म है, उसकी आदत है। तो यहां पर कर्तव्य, आदत और व्यवहार से हमें मुक्त नहीं करना है, हमें पंथ के आधार पर पूजा पाठ की पद्धति है ना, हम हवन करेंगे या फिर जो है कि हम कोई दूसरे तरह की पूजा पद्धति करेंगे, उस पर हमें क्या करना है, रोक लगाना है। क्लियर है? ठीक है, समझ पाए? प्रस्तावना में धर्म निरपेक्ष उसके बारे में कृपया बताएं। भैया तुम अभी इसी शब्द पर तो डेढ़ घंटे से क्लास चल रही है, तो पहली बात तो प्रस्तावना में धर्म निरपेक्ष नहीं है, पंथ निरपेक्ष है, उसी की बात हो रही है, है ना। अभी इससे वही क्लास चल रही थी, ठीक है, चलिए ठीक है, तो बाकी मिलते हैं नौ बजे इस क्लास में, नौ बजे हम इस क्लास में मिलेंगे हम लोग, ठीक है, करंट अफेयर्स की क्लास में। ये जो आज क्लास है, ये क्लास थोड़ा सा डिले होगी, ये सेवन थर्टी पर होगी आज, डेली तो सिक्स थर्टी पर होती है, आज सेवन थर्टी पर ही क्लास होगी। बाकी अगर आप और पढ़ना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल लिंक फॉलो कर सकते हो। अनअकैडमी प्रोफाइल लिंक को जब आप फॉलो कर लोगे तो यहाँ पर मेरी जितनी क्लासेस हैं उनको आप देख सकते हो। इससे क्या होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट भी आप बहुत सी क्लासेस को देख सकते हो। बाकी बहुत से बैच स्टार्ट हो रहे हैं। यह मेरा एजुकेटर और रेफरल कोड है, इस एजुकेटर और रेफरल कोड का प्रयोग करके आप Subscription ले सकते हो। इससे क्या होगा, डिस्काउंट और ऑफर तो प्राप्त होगा ही, साथ ही साथ आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा। मेरा पर्सनल गाइडेंस कितना खास है, अगर आपने नहीं देखा है तो टेलीग्राम, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम चैनल का नाम है sunil verma अनअकैडमी, उसको जाकर देख लीजिए, उससे आपको क्या होगा पता चल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, thank you so much, thank you so much.